Hello everyone, welcome back to Proxy Gyan. मेरा नाम शबाज है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और एग्ज़ाम्स के लिए अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे दोस्तों। आज का जो हमारा टॉपिक है वो Origins Of Covid-19 के बारे में बात करेंगे, क्योंकि रिसेंटली यूएस ने भी इसके बारे में Assessment किया है, उन्होंने भी एक रिपोर्ट को पब्लिश की है। आपने देखा होगा लास्ट ईयर डब्ल्यू एच ओ की एक टीम गई थी China में, शायद आपको याद होगा क्योंकि कई सारे न्यूज़ चैनल्स में भी दिखाया गया था, क्योंकि एक दुनिया में एक अफवाह फैली थी कि coronavirus एक बायोलॉजिकल वेपन है जो China ने अपने लैब में तैयार करके, अ, दूसरों की कंट्रीज़ के इकोनॉमी को डिस्ट्रॉय करने के लिए डेवलप किया था। ऐसे कई सारे टॉक्स रूमर्स आए थे। तो क्या ये सही है? इसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए और उसके ओरिजिन को, अ, पहचानने के लिए डब्ल्यू एच ओ ने एक टीम को भेजा था, अ, टू China, राइट। बट उनके रिजल्ट्स इनडेफिनेटिवली थे और इन अंक, अ, जो है प्रॉपर कंक्लूजन नहीं था उसका, वो भी मैं आपको इस लेक्चर में बताऊंगा। बट रिसेंटली, अ, यूएस ने भी Assessment किया है इस Origin Of Covid-19 या coronavirus को लेकर, तो उन्होंने एक अच्छी रिपोर्ट पब्लिश की है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज का लेक्चर हम शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। बिफोर we प्रोसीड मैं आपको एक छोटा सा अपडेट देना चाहता हूँ कि अगर आपको कोई भी एग्जामिनेशन काउंसलिंग चाहिए, आप हमारा वेबसाइट है W W dot proxy Gyan dot com, वहाँ पे विजिट कीजिए। हमारे कई सारे एक्सपर्ट एजुकेटर हैं, अ, उनके ज़रिए से आपको एग्जामिनेशन काउंसलिंग प्रोवाइड की जाएगी। अ, मेनली फोकस रहेगा UPSC आंसर राइटिंग पे, कि प्रॉपर स्ट्रैटेजी बताई जाएगी आपके पर्सनल स्ट्रेंथ और वीकनेसेस के ऊपर। तो विदाउट एनी डिले चलिए आज का लेक्चर हम, अ, शुरू करते हैं। तो US Office of Director of National Intelligence, इन्होंने एक Assessment Report को रिसेंटली रिलीज़ किया है। उनका ये कहना है कि जो virus अभी इमर्ज हुआ है और कई सारे लोगों को चपेट में ले चुका है, बेसिकली इसका जो एक ओरिजिन है वो स्मॉल स्केल exposure से हुआ है दोस्तों, ठीक है? क्योंकि November 2019 में जब धीरे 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 इसके केसेस बाहर आने लगे हैं, तो ऐसा नहीं है कि एकदम से जो है, अ, फैलने लगा या फिर कोई लार्ज पब्लिक ग्रुप है, लार्ज ग्रुप है जो एकदम से इफेक्ट हो चुकी है, स्मॉल स्केल से शुरुआत हुई है। और उन्होंने बताया कि जो Wuhan जो यू नो मार्केट है वहीं से ये जो cluster of covid 19 cases ज़्यादा से ज़्यादा आने लगे थे, क्योंकि वहाँ पे इसकी शुरुआत हुई थी, राइट। और Assessment का जो, अ, इज़ ए रिजल्ट, क्योंकि ऑब्वियसली प्रेसिडेंट, अ, Joe Biden जी ने उन्होंने 90 डेज़ का टाइम दिया था, अ, ताकि आप प्रॉपर रिपोर्ट बनाइए कि इसके ओरिजिन के पर क्या है इसका हाथ, इसके पीछे किसका हाथ है, क्या ये सही बायोलॉजिकल वेपन है या फिर, अ, जो है, अ, यू नो, रीज-, अ, नेचुरली डेवलप हुआ है। तो उन्होंने अभी रिपोर्ट दी है। सो क्या कहा है Assessment Report ने, इन्होंने क्लियरली मेंशन किया है दोस्तों, सेवरल यूएस इंटेलिजेंस एजेंसीज, अ, जो कि कई दिनों से लगातार इसके पीछे लगे हुए थे कि ओरिजिन को पहचानने के लिए, राइट। और डिफरेंट डिफरेंट, अ, एजेंसी ने डिफरेंट डिफरेंट पर्सपेक्टिव को बयान किया है, वो सारे पर्सपेक्टिव को हम अभी डिस्कस करेंगे। देखिए, अ, कंक्लूजन ये है कि virus जो है एक बायोलॉजिकल वेपन की तरह डेवलप नहीं हुआ है।
सारे एजेंसीज ने मिलकर ये स्टेटमेंट क्लैरिफाई कर चुके हैं। अभी आप उस रूमर्स में मत रहिएगा जो व्हाट्सएप फॉरवर्ड्स, फॉरवर्ड्स में आते हैं, जो इंस्टाग्राम में आते हैं कि China ने बायोलॉजिकल वेपन डेवलप किया है, that is false. और कई सारे एजेंसीज डिफरेंट डिफरेंट रिसर्च करके बता रहे हैं, ऐसा नहीं कि बैठे बैठे बता दिया। ओके, फर्दर it says कि जो सार्स covid-19 का जो, अ, प्रॉबेबली है वो वाज नॉट जेनेटिकली इंजीनियर्ड। ऐसा नहीं कि कोई virus को पकड़ा गया लैब में, उसको डेवलप करके या फिर उसको जेनेटिकली मॉडिफाइड करके वहाँ के लोगों को इंजेक्ट करके उनके ज़रिए से फैला दिया है, ये सारा कुछ फॉल्स है। और one of the intelligence agency का ये भी कहना है कि जब फर्स्ट ह्यूमन इन्फेक्शन हुआ था सार्स covid-19 को लेकर, was more result of a laboratory associate incident हो सकता है। अगर आप देखेंगे, अ, कई सारे लैब के, अ, ज़रिए से फे-, अ, वहाँ पे ज़्यादा केसेस आपको देखने को मिलेंगे। ऐसा हो सकता है कि कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे होंगे लोग और वहाँ पे कुछ फेल्यूर की वजह से, अ, कोई, अ, व्यक्ति इन्फेक्ट हो चुका होगा, बट जेनेटिकली मॉडिफाई करना, जेनेटिकली इंजीनियर करना, फिर उसको लोगों के अंदर इंजेक्शंस के ज़रिए से ट्रांसफ़र करना, ये सरासर झूठ है। मैंने भी बहुत सारे देखा है, अ, व्हाट्सएप फॉरवर्ड्स में जो आते हैं ना न्यूज़ चैनल्स जो टीआरपी रेटिंग्स के लिए, व्यूज़ के लिए काम करते हैं, राइट, उन्होंने इस तरह से न्यूज़ को फैलाया रखा था। ऑब्वियसली हमारे इंडियन में तो उतना, अ, यू नो, जो लोग हैं, विलेजर्स हो या फिर जो जहाँ पे लिटरेसी कम रहती है वहाँ पे लोगों को फैलाया गया था इस तरह की बात। एंड प्रॉबेबली जो एक्सपेरिमेंटेशन, जो एनिमल हैंडलिंग हो सकता है या फिर कोई सैंपल लेके जा रहा हो उसके हैंडलिंग में कोई प्रॉब्लम हो जाए, क्योंकि Wuhan इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी सबसे बड़ी इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी है दोस्तों, वहाँ पे तरह तरह के एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं, तो उसके वजह से कुछ लीकेज होके, अ, वहाँ का जो नेचर ऑफ वर्क है वहाँ पे जो इनहेरेंटली हैंडल किया होगा तो इस तरह से virus फैला होगा, बट नॉट ऑब्वियसली कि, अ, डेफिनेट नहीं कह सकते आप कि इसको जेनेटिकली मॉडिफाई किया गया है। एंड रिपोर्ट ये भी कहता है कि China continues to hinder the global investigation being carrying out to find out the origin of the virus. Okay, China cooperation most likely would be needed to reach a conflict, जो एक प्रॉपर कंक्लूजन लाने के लिए आपको China का कॉपरेशन होना ज़रूरी है। ओके, बेसिकली स्टार्टिंग से अगर आप देखेंगे तो China कहीं ना कहीं हिंडर करता रहा है, उसको छुपाता रहा है ग्लोबल इन्वेस्टिगेशन को। और जब ये केसेस जब हाइप हो रहे थे, अ, वह उस वक्त में भी, अ, China ने खुल के अपने रिपोर्ट्स को बाहर नहीं लाए। आप सभी लोग जानते हैं जो विजिल ब्लोअर थे coronavirus के, वो खुद जो है इस बीमारी से उनकी भी मौत हो चुकी है। और उन्होंने जाते जाते बताया है कि किस तरह से उनके ऊपर पॉलिटिकल प्रेशर रहा और, अ, पॉलिटिकल प्रेशर की वजह से उन्होंने सारे रिपोर्ट्स को छुपाना पड़ा। तो इस तरह से, अ, चाइनीज़ गवर्नमेंट का भी कहीं ना कहीं हाथ रहा है। तो इसके लिए China कॉपरेशन अगर करेगा तब जाकर एक प्रॉपर कंक्लूसिव असेसमेंट्स निकाले जा सकते हैं। However it continues to hinder, but, uh, research sharing information, uh, blaming other countries, uh, US को, यूएस तो China को ब्लेम कर रहा था, China यूएस को ब्लेम कर रहा था, राइट। uh, जब डोनाल्ड ट्रंप थे उन्होंने डायरेक्टली किया कहा था, right, it is not a coronavirus, it's a China originated virus. Clearly उन्होंने रिपोर्ट में कहा है कि it's a Wuhan virus, sorry it's a Wuhan virus कहा है उन्होंने।
तो इस तरह से कंट्री का नाम, सिटी का नाम बता बता कर लोगों के ऊपर, एक दूसरे के ऊपर जो ब्लेम कर रहे थे। बट ओरिजिन जब तक China सपोर्ट नहीं करेगा तब तक हम इसको ओरिजिन प्रॉपरली कंक्लूड नहीं करेंगे। ओके, सो अटेम्प्ट्स क्या-क्या किए गए हैं अभी हम जान लेते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया स्टार्टिंग स्लाइड में ही कि एक टीम थी डब्ल्यू एच ओ की, उन्होंने विजिट किया था China को ताकि क्लूज़ को फाइंड आउट कर सकें covid-19 कहाँ पे इसकी शुरुआत हुई थी। ओके, बट उनके जब रिजल्ट जब, अ, पब्लिश किए गए थे वो ज़्यादातर जो है क्रिटिसिज्म का यू नो फेस किया गया था दोस्तों, क्योंकि ऑब्वियसली डब्ल्यू एच ओ ने इनिशियली China को सपोर्ट किया था। ओके, अ, जब China जो रिपोर्ट्स दे रहा था उसके रिपोर्ट्स पे लोग ब्लाइंडली बिलीव कर रहे थे और इनडायरेक्टली सपोर्ट भी कर रहे थे, राइट। अ, तो अभी जब इनकी रिपोर्ट भी पब्लिश की गई थी, ओके, कई सारे दुनिया के कई सारे कंट्री से इस रिपोर्ट को क्रिटिसाइज़ किया गया है क्योंकि इनडायरेक्टली आप China को सपोर्ट कर रहे हैं। Okay, and this mission however definitely conclude हुआ है कि it was extremely unlikely that SARS COVID nineteen two virus originated in the Chinese laboratory. और जो लैब लीक थ्योरी हमारे जो ट्रंप साहब थे मीडिया में इस तरह वायरल कर रहे थे Wuhan virus, Wuhan virus बोल के, क्योंकि ऑब्वियसली इस वायरस की, अ, वजह से उनकी इकोनॉमी भी हिट हुई थी। ओके, और कहीं ना कहीं ट्रंप का जो हा-, जो यू नो इलेक्शन का कैंपेन था वो भी कहीं ना कहीं हिट हुआ था। तो ऑब्वियसली अपोजिशन पार्टी को ये तो निंदा करेंगे ही ना, तो लैब लीक थ्योरी भी इसको, अ, निकाल दिया गया, ऐसा कोई नहीं है बोल के प्रूफ कर दिया गया। एंड ऑब्जेक्टिव लुक अगर आप देखेंगे origin of coronavirus is similar, uh, situations, um, कि इस तरह फिर कोई, अ, नया virus origin ना हो जाए, इसको बचाने के लिए हम ओरिजिन पहचाना बहुत ही ज़रूरी है। बट अभी साइंटिस्ट ये, अ, जो है फियर कर रहे हैं, इनकी जो फिक्र ये है कि अगर सच इंक्वायरीज जल्द से जल्द अगर आप करेंगे तब जाकर कोई भी एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मिल सकती है, क्योंकि ये सारा कुछ जो है बायोलॉजिकल थिंग है और बायोलॉजिकल थिंग पे एक्सपेरिमेंट करना बहुत ही मुश्किल होता है और जल्द से जल्द करना पड़ता है आपको, क्योंकि आज का जो शेप है वो कल दूसरा भी चेंज हो सकता है, कल उसके दूसरे प्रॉपर्टीज़ हो सकते हैं, कल उसका दूसरा शेप हो सकता है। ओके, तो इसीलिए जगह जब आप कोई बायोलॉजिकल थिंग कर रहे हैं तो उसको फास्ट करने की ज़रूरत है। एंड China का क्या स्टैंड है ओरिजिन ऑफ virus को अगर आप बात देखें तो China कभी भी डिफेंसिव करता है दोस्तों। ओके, China खुलेआम कहता है कि हम लोगों ने नहीं फैलाया है, डिफेंसिव स्टैंड रहा है उसका। उसके जो मीडिया है, अ, वो कहते हैं कि जो virus है बाहर कंट्री से इंपोर्ट किया गया है भाई, ठीक है, जो फ्रोज़न फूड पैकेजेस आते हैं ना उसके ज़रिए से ये जो virus है ये China में घुस चुका है और China से कई सारे कंट्रीज़ में फैल चुका है। ऐसा थोड़ी होता है, कहीं ना कहीं तो ओरिजिन हुआ होगा। ये जो रिपोर्ट्स, मीडिया रिपोर्ट्स ऑब्वियसली हाईलाइट करते हैं क्या-क्या जो टीआरपी के लिए काम करते हैं, इनका काम ही है कि तरह-तरह न्यूज़ को फैलाना। और इनका मानना यह है कि virus जो है कई दूसरी कंट्री से लाया गया है। अच्छा भाई, अगर दूसरी कंट्री से लाया गया है तो पहले वो कंट्री अफेक्ट होना चाहिए ना, ऑब्वियसली कॉमन सेंस की बात है।
तो देखिए, जब China पे virus ओरिजिनेट हुआ था, ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ के लोग इफेक्ट हुए थे, वहाँ पे पहली रिपोर्ट आई थी। अगर दूसरी कंट्री से आ रहा होगा तो China से ज़्यादा केसेस सपोज जापान मान लीजिए, जापान बाजू में अगर जापान इंपोर्ट करता तो जापान पूरी कंट्री लपेट में आ जाती। ये सब सारे you know illusion things हैं रूमर जो फैलाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। Global Times the tablet that is publish by the China's Communist Party, उन्होंने कहा है कि उनके जो फॉरेन मिनिस्टर स्पोक्स पर्सन है उन्होंने कई सारे रीजंस बताए कि यूएस ने भी कहीं ना कहीं इसका हाथ है, okay, to invite the W H O for investigation as an origin of virus. यहाँ कोई पॉलिटिकल ड्रामा चला है पूरा, ओके। और रिपोर्ट ये भी कहती है कि investigation should be carried out to probe the vaping related lung disease patients in 2019। Okay, उन लोगों को फिर से जांच करनी चाहिए जिसके पास पहली बार 2019 में इस तरह से सिम्टम्स देखने को मिले हैं, क्योंकि अगर उन लोगों को हम पकड़ेंगे ना तो कहीं ना कहीं हम लोगों को एक ओरिजिन का पता भी लग सकता है। और evidence of infection in 5 states which appear in the December 2019 में अगर आप देखेंगे, जितने Wuhan हो गया, आसपास के जितने भी स्टेट्स हैं, अगर उनको पकड़कर हम क्लेम करेंगे कि किस तरह से ये लोग डेवलप कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ हम लोगों को मिल सकता है। Okay, and another report publish in the Global Times, ये इनका ये कहना है कि there is a you know कहीं ना कहीं यूएस intelligence का भी फेल्यूर है to conclude a particular origin theory has a hardly surprising. Okay, अभी जो डिफरेंट थीरी पब्लिश की गई वो एकदम अलग है दोस्तों। ओके, और कई लोगों का कहना है कि यूएस intelligence ने प्रॉपर जो एजेंसी से प्रॉपर नहीं इन्वेस्टिगेट नहीं किया है, फला फला ये लोग कह रहे हैं, that is different. और बट यहाँ पे मुद्दे की बात मैं करता हूँ आपको। ओके, देखिए मुद्दे की बात यह है, साइंटिस्ट अभी इसलिए एक्सपेडिट करना चाहते हैं इस प्रोसेस को कि अगर आपको एक्यूरेट रिजल्ट मिलना है तो आप उस बायोलॉजिकल फॉर्मेशन जो था उसको पकड़ना पड़ेगा आपको, जल्द से जल्द जाकर उस प्लेस पे अगर आप इन्वेस्टिगेट करेंगे तो आप कुछ ना कुछ फ्यूचर के लिए पब्लिश करने के लिए कुछ रहेगा आपके। अगर आप ऐसा ही you know एक दूसरे के ऊपर पॉलिटिकल ड्रामा करता रहेगा और डिफरेंट डिफरेंट थीरीज लेकर आ रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट कंक्लूजन के साथ, तो अगर एक बार ये बायोलॉजिकल एविडेंस अगर मिट गया तो coronavirus किस तरह से ओरिजिन हुआ था ये you know Raj he suspense रह जाएगा। ओके, अभी ये जो you know source of lab leak theory है ना, ये एक साइंस एंथुजियास्टिक के ज़रिए से निकला हुआ है, but that is not the true. So this is about today's lecture दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको आज का मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। तो चलिए मिलता हूँ मैं आपको अगले लेक्चर के साथ कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।